Hello everyone, Success Point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, हम हिंदी साहित्य का इतिहास दृष्टि की बुक में से पढ़ रहे हैं और आज हमारी इसकी फोर्थ क्लास है और हमने अपने जो लास्ट थर्ड क्लास में हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा में ग्रंथ और ग्रंथकार के संबंधित कुछ पढ़ा था, ठीक है। उसमें हमने जो क्लासेस में करा था वो हमारा फर्स्ट था गासद तासी द्वारा इस्तवार द ला लिटरेरियो एंडी हिंदुस्तानी। नेक्स्ट हमने पढ़ा इसमें तजकिया। नेक्स्ट हमने इसमें पढ़ा था स्टूडेंट्स तजकिया ई शुअरा ई हिंदी मौलवी करीमुद्दीन द्वारा। फिर भाषा काव्य संग्रह महेश दत्त शुक्ल जी के द्वारा पढ़ा, ठीक है। इसमें से जो जो मैंने आपको हाईलाइट्स करके समझाया था, आप उनके पर्सनली नोट्स बनाते चलिए, और नहीं भी तो मैं आपको इनकी जो नोट्स हैं, इनकी जो मैं पढ़ा रही हूँ वो पीडीएफ तो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएंगी, मैंने डाउनलोड कर दी है वहाँ पर। और इनसे रिलेटेड जो भी मैं नोट्स शॉर्ट्स में बनाऊंगी वो भी मैं टाइम टू टाइम उसमें ऐड करती जाऊंगी, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर ज्वाइन होइए, ठीक है। फिर हमने नेक्स्ट पढ़ा था भाषा काव्य संग्रह, ठीक है, महेश दत्त शुक्ल द्वारा, और Shiv Singh Sengar the modern vernacular literature of northern Hindustan, Mishra बंद, ये हम पढ़ चुके थे, ठीक है। यहाँ तक हमने कवर कर दिया था the modern vernacular literature of northern Hindustan George Grierson. इसमें सबसे पहले कालक्रमानुसार वर्गीकरण किया गया, ठीक है। और आगे देखिए, और इस साहित्य इतिहास को नींव का पत्थर बताया गया, कौन से, the modern vernacular literature of northern Hindustan को, ठीक है। आगे देखिए, आगे हम पढ़ते हैं मिश्र बंधु विनोद। क्या स्टूडेंट्स, मिश्र बंधु विनोद में थोड़ी स्क्रीन बड़ी कर देती हूँ, आपको नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। एक मिनट, मैं अपना फोटो कैमरा छोटा कर देती हूँ ताकि आपको क्लियर दिख पाए, ठीक है। चलिए, अब आई थिंक आप सबको सही दिख रहा होगा। चलिए, मिश्र बंधु विनोद, मिश्र बंधु विनोद, ये तीन भाई मिश्र बंधु थे। तीनों भाइयों के नाम क्या थे? गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र, देखिए गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र। फिर उसके बाद जो आया ग्रंथ वो कौन सा था? मिश्र बंधु विनोद। और मिश्र बंधु मिश्र बंधु विनोद, तीन जो मिश्र बंधु थे वो कौन थे? गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र। देखिए मिश्र बंधु विनोद जो था, इनके प्रथम तीन भाग थे 1913 ईस्वी में, ठीक है। इनके जो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन भाग आए वो कब से कब आ गए थे? 1913 में। कब आए स्टूडेंट्स? 1913 में, ठीक है। और जो चौथा भाग आया वो 1934 में। ये तीन भाग तो पहला, दूसरा, तीसरा भाग तो 1913 में आ गया, और चौथा भाग कब आया? 1934 में। कब आया स्टूडेंट्स? 1934 में। ये याद रखिएगा, जो चौथा भाग आया 1934 में।
ये जितने भी ग्रंथ हैं स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको ट्रिप्स पे याद होना जरूरी है, ठीक है। यहीं से प्रश्न सीक्वेंस में भी आते हैं, जो क्रम वाइज होते हैं वो भी, और तभी सन याद रखना भी जरूरी है। और मिलान में भी ये वाले प्रश्न आते हैं कि मिश्र बंधु का मिश्र बंधु विनोद, ठीक है, इस तरीके के। अब देखिए इसमें कितने कवि थे, इस मिश्र बंधु विनोद में कितने कवियों को रखा गया, चार हजार पाँच सौ इक्यानवे कवियों को शामिल किया गया। किसके अंतर्गत? मिश्र बंधु विनोद जो ग्रंथ लिखा गया उसमें उसमें चार हजार पाँच सौ इक्यानवे कवियों को शामिल किया गया। नेक्स्ट देखिए, हमने ऊपर पढ़ा था ग्रियर्सन के बारे में। ग्रियर्सन यद्यपि काल विभाजन, सॉरी, ग्रियर्सन यद्यपि काल विभाजन व नामकरण कर चुके थे, ग्रियर्सन ने काल विभाजन और नामकरण कर लिया था, लेकिन हम कहें व्यवस्थित रूप से, इस बात को ध्यान रखिएगा, व्यवस्थित रूप से इसका श्रेय मिश्र बंधुओं को जाता है। जो इन्होंने व्यवस्थित रूप से मिश्र बंधुओं ने क्या करा, काल विभाजन को ढंग से क्रमबद्ध और व्यवस्थित रूप से इसका विभाजन किया। और नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट इन्होंने संपूर्ण इतिहास को कितने भागों में बांटा, तो पांच कालखंडों में। संपूर्ण जो इतिहास है जैसे आदिकाल, भक्तिकाल, ये सब इनको पांच कालों में विभाजित किया। तो आपको इस मिश्र बंधु विनोद के ग्रंथ में से कितनी चीजें याद रखनी है, एक तो प्रथम तीन भाग 1913, चौथा भाग उन्नीस सौ चौंतीस, तीनों भाइयों के नाम ध्यान रखिएगा, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी मिश्र। इनका जो मिश्र बंधु थे, ये इनका ग्रंथ क्या था, मिश्र बंधु विनोद। और इन्होंने ग्रियर्सन काल विभाजन और नामकरण कर चुके थे, पर व्यवस्थित रूप से इनका, इसका श्रेय मिश्र बंधुओं को जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, इनका जो साहित्य है, साहित्य का इतिहास ग्रंथ है वो है हिंदी साहित्य का इतिहास और 1934, ठीक है स्टूडेंट, उन, सॉरी उन्नीस सौ उनतीस, हिंदी साहित्य का इतिहास रामचंद्र शुक्ल, और इनका ग्रंथ क्या है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी सन, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए आगे, यह ग्रंथ मूलतः नागरी प्रचारणी सभा, मैंने हिंदी भाषा के प्रश्नों की जो सीरीज लाई थी उसमें नागरी प्रचारणी सभा से संबंधित सारे प्रश्न हैं कि किस टाइम कब नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई, क्या हुआ, ये सब उसमें उन प्रश्नों के अंतर्गत है। वो प्रश्न जरूर देखिएगा स्टूडेंट, आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है, हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के। यह ग्रंथ मूलतः नागरी प्रचारणी सभा में प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा गया था। अब देखिए, नागरी प्रचारणी जो सभा थी, ठीक है ना, नागरी प्रचारणी सभा में प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका, किसकी भूमिका के रूप में, हिंदी शब्द सागर की भूमिका में लिखा गया था। और इस भूमिका में इस रूप में नहीं लिखा गया था हिंदी साहित्य का इतिहास। पहले हिंदी साहित्य का इतिहास का नाम क्या था, हिंदी साहित्य का विकास, ठीक है, फिर बाद में हिंदी साहित्य का इतिहास नाम डला।
यह ग्रंथ मूलतः किसमें आया? ये जो ग्रंथ था रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा था, ये नागरी प्रचारणी सभा में हिंदी शब्द सागर की भूमिका में, हिंदी शब्द सागर पेज में भूमिका के रूप में लिखा गया था और इस भूमिका का नाम क्या था? हिंदी साहित्य का विकास। बाद में हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ा, ठीक है ना। रामचंद्र शुक्ल की जब पहले ये लेख, लेख, लेख आया, ग्रंथ आया, ठीक है, हिंदी शब्द सागर में भूमिका के रूप में आया, तब इसका नाम था हिंदी साहित्य का विकास। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, ठीक है। यह ग्रंथ, यह हिंदी का सर्वाधिक प्रख्यात इतिहास ग्रंथ है और प्रत्येक हिंदी लिटरेचर के स्टूडेंट को ये ग्रंथ पढ़ना चाहिए। कौन सा? हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। चलिए, मैं इसलिए आपको दृष्टि पढ़ाना ज़्यादा हेल्पफुल समझा क्योंकि इस किताब के अंदर आचार्य रामचंद्र शुक्ल के शुक्ल के संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट्स को रखा गया है, एज इट इज वैसा का वैसा रखा गया है। तो आप अगर उस किताब को नहीं पढ़ते, ठीक है, अगर अभी आपके पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि जून तक एग्जाम है और हमें पूरा सिलेबस कवर करना है, तो आप दृष्टि की हिंदी साहित्य के इतिहास को कवर जरूर करिए, सारे को भी नहीं, महत्वपूर्ण बिंदुओं को कवर जरूर करिए और अपने नोट्स बनाते चलिए। मैं बार बार आपसे यही कहूँगी स्टूडेंट्स, अपने नोट्स जरूर बनाइए, ठीक है। ये हिंदी का सर्वाधिक प्रख्यात मतलब फेमस प्रसिद्ध इतिहास ग्रंथ है। इसमें रचनाकारों के इतिवृत्त की बजाय उनके रचनात्मक वैशिष्ट्य पर अधिक बल दिया गया है। देखिए, इतिवृत्त मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कवि या रचनाकारों के ग्रंथों, परिचय इनको ना दे करके रचनात्मक वैशिष्ट्य जो उन्होंने ग्रंथ लिखे उनकी विशेषताओं पर अधिक बल दिया गया है, ठीक है। इसमें रचनाकारों के इतिवृत्त की बजाय उनकी आ, उनको ज़्यादा प्रचारित करने की बजाय उनको फेमस इतिवृत्त मतलब उनके उनकी रचनाओं को ज़्यादा दिखाने की बजाय, ज़्यादा बताने की बजाय उनके रचनात्मक वैशिष्ट्य जो उन्होंने रचना करी उनकी विशेषताओं पर अधिक बल दिया गया है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर नेक्स्ट, विधेयवादी पद्धति का प्रयोग, विधेयवादी पद्धति का प्रयोग करते हुए तत्कालीन युगीन परिस्थितियों के संदर्भ में हिंदी साहित्य के इतिहास को विश्लेषित किया गया है, ठीक है। तो सिंपल सा आप ध्यान रखिए, विधेयवादी पद्धति का प्रयोग आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किया है। नेक्स्ट देखिए, अपभ्रंश साहित्य को हिंदी के से अलगवाते हुए पूर्व पीठिका के रूप में वर्णित किया। क्या करा इन्होंने? अपभ्रंश साहित्य, क्योंकि हमारी हिंदी अपभ्रंश, अवहट्ट, पुरानी हिंदी, इस तरीके से हिंदी का हिंदी का रूप आया। तो अपभ्रंश साहित्य को हिंदी से अलगाते हुए, अलग करते हुए पूर्व पीठिका के रूप में वर्णित किया गया कि किस प्रकार अपभ्रंश साहित्य से धीरे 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 हिंदी का प्रादुर्भाव हुआ, हिंदी आई, ठीक है। संपूर्ण इतिहास, देखिए, संपूर्ण इतिहास का इतना तार्किक व सुव्यवस्थित काल विभाजन किया कि परवर्ती इतिहास ग्रंथों में प्राय इसका ही प्रयोग किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट्स कि देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि संपूर्ण इतिहास का इतना अच्छी तरीके से, तार्किक तरीके से अध्ययन किया गया, तार्किक तरीके से काल विभाजन किया गया, सुव्यवस्थित रूप से नामकरण करके काल विभाजन करके रखा गया अपने ग्रंथ में। शुक्ल जी ने इस प्रकार रखा कि पर्वतीय इतिहास ग्रंथ जो आने वाले बाद के जो जितने भी इतिहासकारी थे उन्होंने प्राय इसी को आधार बना करके ग्रंथ अपने लिखे। ठीक है, तो हमने दो पढ़े अभी, मिश्र बंधु विनोद और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को। नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा 1938। डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कब दिया था? 1929 में। और हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा कब? 1938 में। ठीक है, मैं स्टूडेंट दो तीन बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि ये चीज आपके दिमाग में आए कि ये बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदी के विद्यार्थी को अगर वो लिटरेचर पढ़ रहा है तो उसको ये लेखक और ये ग्रंथ, ये ग्रंथकारों के नाम ट्रिप्स पर होने चाहिए। ठीक है, आप अपनी नोटबुक बनाइए और लिखते चलिए इनको। देखिए, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा 1938, कब? 1938। देखिए, अब इन्होंने क्या, इन्हों, इनके साहित्य की विशेषता क्या थी? छायावादी कवि डॉक्टर रामकुमार वर्मा क्या थे? छायावादी कवि थे, द्वारा रचित इस इतिहास ग्रंथ में उनकी काव्यात्मक भाषा, अब छायावादी थे तो कविताओं के आधार पर तो उनकी काव्यात्मक भाषा देखी। काव्यात्मक भाषा ने पाठकों को, मतलब पढ़ने वालों को अपनी ओर आकर्षित किया। ठीक है ना। अपनी विस्तृत सामग्री, देखिए, अपनी विस्तृत सामग्री, उसकी आकर्षण प्रस्तुति व भाषा के कारण यह ग्रंथ प्रभाव छोड़ने में सफल रहा, मतलब महत्वपूर्ण हो गया। क्यों? क्योंकि इसके अंदर डॉक्टर रामकुमार वर्मा एक छायावादी कवि थे और छायावादी कवि होने के अनुसार इन्होंने इसके अंदर काव्यात्मक भाषा का पुट आ गया। ठीक है, काव्यात्मक भाषा आ गई जो पाठकों को पढ़ने में बड़ी आनंदित लगी, बहुत अच्छी लगी पाठकों को पढ़ने में, और उन्होंने अप, उनको अपनी ओर आकर्षित करा, जिससे इनकी जो ग्रंथ की विस्तृत सामग्री थी, आकर्षण प्रस्तुति थी, मतलब भाषा के कारण इनका जो ग्रंथ था एक प्रभाव छोड़ने लगा, मतलब पाठकों को पसंद आने लगा, सिंपल सी बात में। आगे देखिए, इसमें सिर्फ आदिकाल, भक्तिकाल तक की अवधि को ही स्थान मिला, लेकिन इस ग्रंथ में जो बात ये थी कि सिर्फ आदिकाल और भक्तिकाल, कौन सा ग्रंथ? हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा द्वारा। इसमें क्या था? सिर्फ आदिकाल, एक तो आदिकाल और भक्ति काल, ठीक है? इसमें सिर्फ़ आदिकाल और भक्ति काल तक की अवधि को ही स्थान मिला, आगे का भाग वे नहीं लिख पाए। जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का हमें जो इतिहास ग्रंथ मिलता है, वो सबसे अच्छा हमें छायावाद तक ही मिलता है, ठीक है? आधुनिक काल के बाद उनकी जैसे कि मृत्यु हो गई, ठीक है? तो आधुनिक काल तक का इतना विस्तार उसमें नहीं है, लेकिन आधुनिक साहित्य का इतिहास डॉक्टर बच्चन सिंह के द्वारा लिखा हुआ ग्रंथ, उसमें आधुनिक काल को बड़े विस्तार विस्तार से अच्छे तरीके से समझाया गया है। उसी तरीके से हिंदी साहित्य का जो आलोचनात्मक इतिहास है, इसके अंतर्गत सिर्फ़ आदिकाल और भक्ति काल तक की अवधि को स्थान मिला, ठीक है? बाकी आगे के भाग वे नहीं लिख पाए, आगे के भाग उन्होंने इस ग्रंथ में समाहित नहीं कर पाए। निर्गुण ज्ञानाशाही को संत काव्य तथा निर्गुण प्रेमाशाही शाखा को सूफी काव्य नाम दिया। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट यहाँ से देखिए देखिए क्या निर्गुण ज्ञानाशाही शाखा को उन्होंने क्या नाम दिया? संत काव्य। निर्गुण ज्ञानाशाही शाखा को क्या नाम दिया? संत काव्य। और निर्गुण प्रेमाशाही जो प्रेम के लिए थे जैसे सूफी संत, उनको क्या कहा गया? सूफी काव्य नाम दिया। किन्होंने नाम दिया? हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा। कब था? 1938 में। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, इसमें अपभ्रंश साहित्य के बड़े हिस्से को भी शामिल कर संधि काल शीर्षक के अंतर्गत प्रस्तुत किया गया। वर्मा जी ने इसी से आदिकाल को संधिकाल या चारण काल नाम दिया। इन्होंने क्या करा कि अपभ्रंश साहित्य के बड़े हिस्से को शामिल किया। इन्होंने अपने ग्रंथ में आदिकाल से पहले, जैसे हिंदी आने से पूर्व अपभ्रंश, अवहट्ट, जो अपभ्रंश में साहित्य लिखा गया उसको बड़े हिस्से से बड़े रूप में शामिल किया अपने ग्रंथ में। तो इन्होंने अलग से एक नाम दिया इसको संधिकाल। संधिकाल कैसे? क्योंकि अपभ्रंश और हिंदी के आने के बीच में जो संक्रमण का काल था, जो संधि हुई, उस काल के काल में काल को संधि काल कहा गया, ठीक है ना। अब वर्मा जी ने इसी काल को, इसी से आदि काल को, और इन्होंने क्या करा, क्योंकि आदि काल पहला काल था, तो इन्होंने क्या करा, वर्मा जी ने आदि काल को संधि काल और चारण काल कहा। डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने आदि काल को क्या नाम दिया? संधि काल और चारण काल। और आदि काल किसने नाम दिया? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। और वीर गाथात्मक काल किसने दिया? डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल जी ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। समझ में आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए आगे पढ़ते हैं। हम्म, इंटरेस्ट आ रहा है ना पढ़ने में? बस मजा आना चाहिए। शिक्षा वो जो हमें रस की अनुभूति कराए, आनंद की अनुभूति कराए। तो आनंद मिल रहा है ना आपको पढ़ने में? चलिए पढ़ते हैं। मुझे तो खूब मिलता है क्योंकि मुझे हिंदी बहुत अच्छी लगती है, ठीक है ना। चलिए आगे पढ़ें हिंदी साहित्य की। हाँ, अब देखिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, इनकी बुक के ग्रंथ इसमें नहीं आए तो मैंने खुद ऐड कर दिए, मिसप्रिंट हो गया होगा आई थिंक इस बुक के अंतर्गत, ठीक है। तो पीछे जो लिस्ट दे रखी है, जो सारणी बना रखी है, उसमें तो इन्होंने हिंदी साहित्य के ग्रंथों को लिखा है, लेकिन यहाँ पर शायद मिसप्रिंट हो गया है या आया नहीं है लिखा हुआ। चलिए, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, इनकी तीन ग्रंथ थे, हिंदी साहित्य की भूमिका 1940, हिंदी साहित्य का आदिकाल उन्नीस सौ बावन, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास उन्नीस सौ बावन। स्टूडेंट्स, ये प्रश्न इतनी बार आया है, इतनी बार आया है कि मैं बता ही नहीं सकती प्रीवियस एग्जाम में। कहने का तात्पर्य यह है कि ये प्रश्न बहुत बार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के ग्रंथ टीजीटी एग्जाम हिंदी का हो, पीजीटी का, पूर्व के प्रश्न भी हम करवाएंगे आपका, आपको हमारे चैनल में, और उसमें आप देखिएगा ये ग्रंथ कई बार पूछे गए। हिंदी साहित्य की भूमिका 1940, हिंदी साहित्य का आदिकाल उन्नीस सौ बावन और हिंदी साहित्य का उद्भव एवं विकास उन्नीस सौ बावन। अब देखिए इनके मूल फैक्ट्स क्या हैं। देखिए इनके मूल फैक्ट्स, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कोई स्वतंत्र इतिहास ग्रंथ नहीं लिखा, किंतु उल्लेखित तीनों ग्रंथ, ये तीनों, ठीक है ना, उल्लेखित तीनों ग्रंथ, मैंने कहा ना मिसप्रिंट हो गया है यहाँ पर, किंतु उल्लेखित तीनों ग्रंथ साहित्य इतिहास संबंधी ही हैं। ये जो तीनों ग्रंथ हैं ये हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित ही हैं। इन्होंने एक स्वतंत्र इतिहास नहीं लिखा कि हिंदी साहित्य का इतिहास नहीं। देखिए आप तीनों के नाम देखिए, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्भव विकास, ठीक है। इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास देकर के कोई इतिहास शब्द नहीं जोड़ा उसके साथ, इस वजह से इन्होंने कोई स्वतंत्र इतिहास तो नहीं लिखा, किंतु उल्लेखित तीनों ग्रंथ साहित्य इतिहास संबंधी ही हैं एवं इनमें एक निश्चित साहित्य इतिहास दृष्टि भी मिलती है। और एक क्या मिलता है, लेकिन इसमें क्या मिलता है, मैं थोड़ी स्क्रीन बड़ी कर देती हूँ स्टूडेंट्स, आपको देखिए। हम्म, इसमें एक निश्चित साहित्य इतिहास दृष्टि मिलती है। समझने के लिए हमें इसमें पता पड़ता है कि हाँ, इसमें साहित्य को संबंधित ज्ञान बताया गया है। नेक्स्ट देखिए, आचार्य द्विवेदी जी इतिहास को परंपरा के विकास के रूप में व्याख्यांकित करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फिर सेंटेंस देखिए, महत्वपूर्ण तो स्टूडेंट इसमें पहला ही बिंदु है। फिर देखिए नीचे, इन्होंने विश्व भारती, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट फैक्ट, इन्होंने विश्व भारती के गैर हिंदी भाषी साहित्य जिज्ञासुओं को हिंदी साहित्य से परिचित करवाने हेतु जो व्याख्यान दिए उन्हें ही संशोधित परिवर्धित कर हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य की भूमिका इनका नामक ग्रंथ तैयार किया था, ठीक है। एक बार मैं वापस से थोड़ी सी स्क्रीन बड़ी करके समझाऊं आपको, एक मिनट रुकिए। हम्म, देखिए, इन्होंने विश्व भारती के, विश्व भारती के गैर हिंदी भाषी साहित्य जिज्ञासुओं को, जो गैर हिंदी थे, ठीक है ना, गैर हिंदी भाषी साहित्य के जिज्ञासुओं को हिंदी साहित्य से परिचित कराने, हिंदी साहित्य का ज्ञान देने के लिए विश्व भारती के अंतर्गत, ठीक है, जो व्याख्यान दिए थे उनमें संशोधित और परिवर्तित कर हिंदी साहित्य की भूमिका नामक ग्रंथ तैयार किया। मतलब ये ज्ञान समझाना चाहते थे, इसलिए संशोधित और परिवर्तित करके इन्होंने विश्व भारती के जो गैर हिंदी थे, जो हिंदी से जुड़े हुए नहीं थे, गैर हिंदी साहित्यकार साहित्यकार थे, उनको, उन जिज्ञासुओं को, लेकिन वो इंटरेस्ट रखते थे इस साहित्य को समझने के लिए, ठीक है, तो उन्होंने क्या करा, हिंदी साहित्य की भूमिका के रूप में नामक एक ग्रंथ तैयार किया। फिर नेक्स्ट भक्ति का, सॉरी, आदिकाल का स्वरूप, देखिए आदिकाल का स्वरूप निर्धारण, भक्ति काल के उदय की पृष्ठभूमि, पूर्ववर्ती सिद्धांतों से भक्तिकालीन संत काव्य धारा का संबंध उद्घाटन, हिंदी सूफी काव्य का आधार, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश काव्य परंपरा को मानना आदि उनकी साहित्य इतिहास के रूप में उपलब्धियाँ हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने आदिकाल का स्वरूप निर्धारण करा, ठीक है, कि आदिकाल में किस प्रकार से कौन-कौन सी रचनाओं को स्थान दिया गया, भक्ति काल के उदय की पृष्ठभूमि को समझाया अपने ग्रंथों के अंदर, पूर्ववर्ती सिद्धांत जो पहले के सिद्धांत थे भक्ति काल से संबंधित संत काव्य धारा के, सूफी काव्य धारा के, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश की काव्य परंपराओं को माना। क्लियर? और यही इनके इतिहास में, साहित्य का, साहित्य इतिहास में हमें इनके ग्रंथों में देखने को मिला। अब देखिए नेक्स्ट स्टूडेंट, नेक्स्ट देखिए हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, ये भी महत्वपूर्ण है टॉपिक, ये भी महत्वपूर्ण ग्रंथ है स्टूडेंट्स। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त जी। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किनका है? डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त, सन 1965। सन क्या है? हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त, सन है 1965। क्लियर? देखिए अब इन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल, देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा प्रतिपादित ढांचे में आमूल चूल परिवर्तन करने का एक सार्थक प्रयास इस ग्रंथ के माध्यम से हुआ। डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने क्या किया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो ग्रंथ था, ठीक है ना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा जो ग्रंथ था उसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन करके, आमूल चूल परिवर्तन करके एक सार्थक, एक सही स्पष्ट प्रयास कर इस ग्रंथ के माध्यम से उन्होंने एक ग्रंथ दे दिया साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। ठीक है, संपूर्ण इतिहास को तीन कालों में विभक्त किया गया है। संपूर्ण कालों को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तीन कालों में, प्रारंभिक काल, मध्यकाल, आधुनिक काल। नेक्स्ट देखिए इनका पॉइंट है, इनमें साहित्य इतिहास की विकासवादी सिद्धांतों की प्रतिष्ठा करते हुए उनके आलोक में हिंदी साहित्य की नूतन व्याख्या प्रस्तुत करने की चेष्टा की गई है। ऐसा कोई इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है स्टूडेंट, ये दो लाइनें आप ध्यान रखिएगा वैज्ञानिक शुक्ल, शुक्ल में।
सॉरी, वैज्ञानिक इतिहास में डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त जी के एक तो आचार्य शुक्ल द्वारा प्रतिपादित ढांचे में आमूलचूल परिवर्तन करके एक सार्थक इन्होंने किसका आधार बनाया? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। और इन्होंने तीन कालों में विभक्त किया है, प्रारंभिक काल, मध्यकाल, आधुनिक काल। अभी हम नेक्स्ट जो आएगी हमारी क्लास उसमें हम काल विभाजन को पढ़ेंगे, ठीक है ना, कि किस किस का, किस किस वैज्ञानिक साहित्यकार ने कितने कितने कालों में विभाजित किया, ठीक है। लेकिन आपको आधार आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के कालों को मान करके तैयार करना है। आगे देखिए नेक्स्ट, हिंदी साहित्य का इतिहास संपादक डॉक्टर नगेंद्र और डॉक्टर हरदयाल, संपादक है ये लिखा हुआ जो है 1973। हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है, हिंदी साहित्य का इतिहास संपादक डॉक्टर नगेंद्र और डॉक्टर हरदयाल। इन्होंने क्या कहा, ये कहा है देखिए, इनके ग्रंथ का क्या महत्वपूर्ण है। डॉक्टर नगेंद्र के संपादन में 26 विद्वानों के सहयोग से ये विशेष ग्रंथ रचा गया। कितने कितने विद्वानों का हेल्प की गई, मतलब संपादन किया के आधार पर सहयोग लिया गया 26। कितनों का? 26 का। इतने विद्वानों के कारण एक ऐतिहासिक दृष्टि संपूर्ण ग्रंथ में आधोपांत नहीं हो पाई कि किंतु फिर भी प्रत्येक काल व उससे जुड़े रचनाकारों पर सरल भाषा में अपेक्षाकृत अधिक प्रमाणित व व्यवस्थित सामग्री के कारण यह विद्यार्थियों में विशेष रूप से प्रचलित है। कहने का तात्पर्य यह है, डॉक्टर नगेंद्र जी का साहित्य भी बहुत अच्छा है, आप पढ़िएगा कभी आपको समय मिले। पहले आप नेट जेआरएफ क्लियर करिए, ठीक है। इसके लिए आप शुक्ल शुक्ल जी और कई स्टूडेंट्स ने नेट डॉक्टर नगेंद्र जी की भी सम, किताब पढ़ी होगी, ठीक है। कुछ बुक्स महत्वपूर्ण हैं स्टूडेंट जिनको आपको अपने पास रखना चाहिए, रखना नहीं चाहिए, उनको पढ़ना भी चाहिए, ठीक है। डॉक्टर नगेंद्र जी की भी वैसा ही बुक है हिंदी साहित्य का इतिहास, जिसको आपको अब खरीद के पढ़ना चाहिए, ठीक है। चलिए, डॉक्टर इतने विद्वानों के कारण एक ऐतिहासिक दृष्टि से संपूर्ण ग्रंथ में आधोपांत नहीं हो पाई, ठीक है, ऐतिहासिक दृष्टि से, किंतु कि फिर भी प्रत्येक काल में इससे जुड़े रचनाकार सरल भाषा में अपेक्षा का अधिक प्रमाणित, इसको क्या बताया गया है, सरल भाषा में अपेक्षा प्रमाणिक और व्यवस्थित सामग्री के कारण ये विद्यार्थी में प्रचलित है, मतलब विद्यार्थी इसे पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पढ़िए, हिंदी साहित्य का संवेदनात्मक हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी जी 1986। ये ग्रंथ भी पढ़ना चाहिए। और इस इन किताबों में तीन चार किताबों जो पुस्तकें हैं ये मैंने आपको पीडीएफ डाउनलोड कर दी हैं स्टूडेंट्स, टेलीग्राम चैनल पर जरूर जाके देखिएगा, इनकी बुक्स की मैंने पीडीएफ दे रखी है अपने चैनल पर, ठीक है। हिंदी साहित्य और संवेदनात्मक विकास, रामस्वरूप चतुर्वेदी 1986।
देखिए, इनके साहित्य इतिहास लेखन के लिए व्यास सम्मान सहित कई पुरस्कार प्राप्त करने वाला यह ग्रंथ अपनी लोकप्रियता व आकर्षण में अद्वितीय है। ठीक है, रामस्वरूप चतुर्वेदी मूलतः आचार्य शुक्ल की दृष्टि से प्रभावित थे। सॉरी स्टूडेंट्स, देखिए रामस्वरूप चतुर्वेदी किससे प्रभावित थे? आचार्य शुक्ल जी से। उन्होंने शुक्ल जी की युगीन दृष्टिकोण और द्विवेदी जी की परंपरावादी दृष्टिकोण, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की परंपरावादी दृष्टिकोण का परस्पर संबंध बनाते हुए लिखा। देखिए, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल के इर्द गिर्द ही और अधिकतर जो लेख साहित्यकार आए उन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की किताब को आधार बनाकर ही, साहित्य को आधार बनाकर ही अपना साहित्य लिखा, क्योंकि वो उनसे सबसे प्रभावित हुए। शुक्ल जी बहुत ही, बहुत सी स्थापनाओं को स्थापित करने के प्रयास से ही उनकी मौलिकता क्षणित नहीं होती। शुक्ल जी की परंपरा को गंभीरता से पुनः परिभाषित किया कि उन्होंने, रामस्वरूप चतुर्वेदी जी ने। आपको ये सिर्फ ध्यान रखना है, फर्स्ट पॉइंट स्टूडेंट, जो आपको लिखना है, साहित्य, साहित्य इतिहास लेखन में व्यास सम्मान सहित कई पुरस्कारों से इन्होंने अपनी लोकप्रियता और आकर्षण अद्वितीय है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल व द्विवेदी जी की परंपरावादी दृष्टिकोण से प्रभावित थे। चलिए नेक्स्ट देखिए, भाषा और साहित्य के गहरे संबंधों की खोज उनकी प्रमुख विशेषता थी। भाषिक प्रवृत्तियों की गहरी समीक्षा से साहित्यिक परंपराओं के संदर्भ में व्याख्यांकित किए। ठीक है, अब हम स्टूडेंट बहुत महत्वपूर्ण है, देखिए एक तो इनका लेखकों का नाम और इनके ग्रंथ और ग्रंथकार, ये आपको याद होने चाहिए। जो दृष्टि के टेबल्स दी हुई है ना जगह जगह पे, वो टेबल्स को आपको ध्यान से पढ़ना चाहिए। तो पहला है देखिए स्टूडेंट, इस्तवार द ला लितरेउ एंदुई ए हिंदुस्तानी गासा द तासी, कब? 1839 में। कब है स्टूडेंट? 1839 में। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखिए, तजकिया ई शुअरा ई हिंदी तब कार शुअरा, किन्होंने लिखी है? कमीरुद्दीन मौलवी, सॉरी मौलवी करीमुद्दीन, मौलवी करीमुद्दीन। ठीक है, कब? 1848 में, ऊपर वाला 1839 में। भाषा काव्य संग्रह 1873 में, किसने? महेश दत्त शुक्ल ने। शिव सिंह सरोज 1883 में, शिव सिंह सेगर। ठीक है, क्या? शिव सिंह, शिव सिंह सेगर। फिर the modern vernacular literature of northern Hindustan 1888 में जॉर्ज ग्रियर्सन। फिर नेक्स्ट देखिए, ये जो है इंपॉर्टेंट आपको लाइन से तो याद करने ही है। फिर हिंदी कोविद रतनमाला दो भाग 1909-1914, हिंदी में श्याम सुंदर दास। मिश्र बंधु विनोद, मिश्र बंधु 1913। फिर इसके बाद देखिए ये तीनों महत्वपूर्ण है students. A sketch of Hindi literature 1917 Edwin Guinness, history of Hindi literature 1920 F E के, हिंदी साहित्य विमर्श 1923 पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। फिर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर ब्रज माधुरी सार 1923 वियोगी हरि, जिन पे मैंने अंडरलाइन हाईलाइट कर रखा है, वो इम्पोर्टेंट है स्टूडेंट, आपको ध्यान रखनी है, या ध्यान नहीं, याद ही रखनी है। मैं क्लियर आपसे कहूँगी कि नेट जेआरएफ के स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे हैं, इनमें से प्रश्न डायरेक्ट आते हैं, ये मिलान में आते हैं। तो सन, लेखकों के नाम और इन रचनाओं को हंड्रेड परसेंट बढ़िया कर लीजिएगा, ठीक है। प्रश्न यहीं से ही आता है। नेक्स्ट, हिंदी भाषा का विकास 1924, डॉक्टर राम श्याम सुंदर दास, जिन पे मैंने पीले कलर से हेडलाइट कर रखा है, अंडरलाइन कर रखा है हाईलाइटर से, वो इम्पोर्टेंट है। सुकवि सरोज गौरी शंकर द्विवेदी 1927, कविता कौमुदी 1928 राम नरेश त्रिपाठी, हिंदी साहित्य का इतिहास उन्नीस सौ उनतीस रामचंद्र शुक्ल, हिंदी भाषा का हिंदी भाषा एवं साहित्य 1930 डॉक्टर श्याम सुंदर दास। फिर देखिए हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास सूर्यकांत शास्त्री 1930, हिंदी भाषा हिंदी साहित्य का इतिहास 1931 रमाशंकर शुक्ल रसाल, हिंदी भाषा और उसके साहित्य का विकास 1931 अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास नंद दुलारे वाजपेयी 1931, मूल लेखक श्याम सुंदर दास, नंद दुलारे वाजपेयी संकलन करता है। हिंदी साहित्य का इतिहास 1932 ब्रज रतन दास, हिंदी साहित्य 1933 संपादक डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। ठीक है, आगे देखिए, खूब सारी हैं, लेकिन खूब सारी में हमें खूब सारा सिलेक्शन भी तो चाहिए ना। हंड्रेड परसेंट मेहनत करिए बेटा, सब अच्छा होता है, बस मेहनत अपन के हाथ में, फल भगवान देंगे। और जब मेहनत करेंगे, हर चीज़ याद होगी तो अपने आप रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। देखिए, आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, एक मिनट, आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास 1934 कृष्ण शंकर शुक्ल, साहित्य की झांकी 1936 गौरी शंकर सत्येंद्र, पुरातत्व निबंधावली 1939 राहुल सांकृत्यायन, हिंदी साहित्य का सुबोध इतिहास गुलाब राय उन्नीस सौ सैंतीस, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास गोपाल लाल खन्ना 1938। इनको आप पढ़ लीजिएगा, ये ज़्यादा मुझे महत्वपूर्ण नहीं लगी हैं तो इसलिए यहाँ पर मैंने हेडलाइट हाईलाइटर नहीं किया है, लेकिन फिर भी आप एक बार ज़रूर अपनी निगाह से निकाल लीजिएगा, याद ज़रूर करिएगा। फिर देखिए ये इम्पोर्टेंट है, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास 1938 डॉक्टर राम कुमार वर्मा, इनकी डिटेल हमने आगे वाली क्लास में आगे पढ़ा। राजस्थानी साहित्य की रूपरेखा 1939 मोतीलाल मेनालिया मेनारिया, मॉडर्न हिंदी लिटरेचर 1939 डॉक्टर इंद्रनाथ मदान। फिर देखिए हिंदी साहित्य की भूमिका 1940 हजारी प्रसाद द्विवेदी, खड़ी बोली हिंदी साहित्य का इतिहास 1941 ब्रज रतन दास, आधुनिक हिंदी साहित्य 1941 डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय, आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास डॉक्टर कृष्णलाल 1942।
ये इंपॉर्टेंट है। हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी 1942 नंद दुलारे वाजपेयी, हिंदी काव्यधारा 1944 राहुल सांकृत्यायन, हिंदी वीर काव्य 1945 डॉक्टर टीकम सिंह तोमर, रीति काव्य की भूमिका 1949 डॉक्टर नगेंद्र। ठीक है, डॉक्टर नगेंद्र ने रीति काव्य की भूमिका भी लिखी थी। ठीक है, फिर इसके बाद आधुनिक हिंदी साहित्य 1950 नंद दुलारे वाजपेयी, उत्तर भारत की संत परंपरा उन्नीस सौ इक्यावन परशु परशुराम चतुर्वेदी, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का आदिकाल उन्नीस सौ बावन हजारी प्रसाद द्विवेदी, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास उन्नीस सौ बावन हजारी प्रसाद द्विवेदी, हिंदी साहित्य का अतीत 1960 विश्वनाथ विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, साहित्य का इतिहास दर्शन 1960 नलिन विलोचन शर्मा, हिंदी साहित्य का बृहद इतिहास 16 भाग नागरी प्रचारणी सभा। नेक्स्ट देखिए, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त उन्नीस सौ पैंसठ, हिंदी साहित्य का इतिहास उन्नीस सौ तिहत्तर, संपादक डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर हरदयाल, आधुनिक हिंदी का आदिकाल उन्नीस सौ तिहत्तर नारायण चतुर्वेदी, साहित्य एवं इतिहास दृष्टि 1981 मैनेजर पांडे, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास उन्नीस सौ पिचासी विश्वनाथ त्रिपाठी, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास रामस्वरूप चतुर्वेदी, हिंदी साहित्य का समीक्षात्मक इतिहास डॉक्टर वासुदेव सिंह, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास 1996 बच्चन सिंह, ठीक है। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास 2003 सुमन सुमन राजे, हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास 2004 नीलाम, संपादक नीलाभ, हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास मोहन अवस्थी 2008, हिंदी साहित्य का परिचयात्मक इतिहास डॉक्टर भागीरथ मिश्र 2010, हिंदी साहित्य का ओझल नारी इतिहास 2012 नीरजा माधव। और इधर देखिए स्टूडेंट्स, दो रचनाएँ और हैं, अपन बस क्लास को कंप्लीट कर रहे हैं, नहीं तो क्लास बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। हिंदी साहित्य का इतिहास 2015 हेमंत कुकरेती, हिंदी साहित्य का समग्र इतिहास 2019 रामकिशोर शर्मा। नीचे जो स्टूडेंट डिटेल दी गई है उसमें से कुछ पॉइंट्स मैंने आगे वाली क्लासेस में पढ़ा, मतलब अभी पढ़ाए हैं, उसी में से ही कुछ पॉइंट्स यहाँ पर दिए हुए हैं। आपको मैं पीडीएफ दे दूंगी, आप इसमें से रीड कर लीजिएगा। स्टूडेंट वीडियो आपको कैसी लगती है, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिए। और इन ग्रंथों को मैंने इतना स्पीड से पढ़ा, आपको लगा होगा, ठीक है, लेकिन ये ग्रंथ आपको मैं जब पीडीएफ दूंगी आप इसको रोज कम से कम 10 से 15 बार रिपीट करिए, तभी ये ग्रंथ आपको याद रहेंगे। ट्रिप्स पे होने चाहिए, जिस स्टडी पर, जिस स्टडी रूम में आप पढ़ते हैं उस टेबल के सामने इनको एक पेज पर लिख करके चिपकाइए और बार-बार याद करिए, बार-बार रिमाइंड करवाइए, ठीक है स्टूडेंट। वीडियो को आपको कैसी लगती है, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको और किस प्रकार से हम अच्छे तरीके से और नए-नए क्या आपको पढ़ना है, किस तरीके का हम पी वाई क्यू भी कराएंगे आगे आने वाली क्लासेस में। धन्यवाद।